एलो फ्रेंट्स मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है आज मैं आप लोगों को सोलर सिस्टम से संबंदित कुछ महात्वपूर्ण प्रस्ण और उनके उत्तर महात्वपूर्ण जानकारी सहीद बताऊंगा चलिए ज़्यदा समय नवेश्ट करते हुए मूह होता है और मंदाकिनी को सबसे पहले देखने वाले वैग्यानिक थे वो गैलीलियो थे और हमारी आकास गंगा के सबसे पास जो मंदाकिनी है उसको देवयानी या एंडोमेडा के नाम से भी जानते हैं तोस्तों आज का दूसरा प्रस्ण सूरिक के बाद प्रिथिवी क सबसे नजदीक कौन सतारा है तो सूरिक के बाद प्रिथिवी के सबसे नजदीक प्राक्सिमा सेंचूरी तारा है जो कि 4.3 लाइट यर्स दूर है यहाँ अलफा सेंचूरी का एक तारा है तीसरा प्रस्ण सूरिका वह कौन सभाग है जो हमें दिखाए देता है तो सूरिका कितने वर्स है तो दोस्तों सूर्य की उम्र 5 biliyaan vias है आज का उंच पर सूर्य क करहाण के समय सूर्व के दिखाई देने वाले भाग को क्या कहते हैं evaluating तो सूर्य किरीट या करीट्ड कहते है considered उस समय यह एक्सरे उस सर्जित करता है छट माउन बहाराथ सूर्य के कोरोना के अध्यन के लिए सेटेलाइट भेजने वाला है उसका क्या नाम है तो भारत सूर्य के कोरोना के अध्यन के लिए आदित L1 नाम का सेटेलाइट भेजने वाला है और इसमें जो L1 जोड़ा गया है वो Lagrangian Point के लिए जोड़ गया है दोस्तों आज का साथवा प्रस्न Sun Spot Cycle का एक पूरा चक्र कितने वर्सों का होता है तो Sun Spot Cycle का एक पूरा चक्र 22 वर्सों का होता है सूरी के जो धब्बे होते हैं उनका तापमान आसपास के तापमान से 1500 डिग्री सेंटीग्रेट कम होता है पहले 11 वर्स तो ये दब्बे बढ़ते हैं उसके बाद 11 वर्स ये घड़ते हुए प्रतीत होते हैं आज का आठवा प्रस्न सूरी जोला जिसे सोलर फ्लेयर्स के नाम से भी जानते हैं को दच्छी दुरू पर क्या कहते हैं तो दच्छी दुरू पर सूरी जोला को औरोरा आस्ट्रियालिस कहते हैं और इसी को उतरी दुरू पर औरोरा बोरियालिस कहते हैं तो आज का नवा प्रस्न सांज का तारा या भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है तो सांज का तारह या भोर का तारह सुक्र ग्रह को कहा जाता है या पृतिवी का निकटतम और सबसे चमकीला ग्रह है इसे पृतिवी का भगिनी ग्रह या सिस्टर प्लैनेट भी कहते हैं या सबसे गर्म है क्योंकि इसका atmosphere मरकरी की तुलना में काफी ठीक है और solar heat को या trap कर लेता है आज का दस्वा प्रिशन हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म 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 कौन सा है मंगल गर्म को लाल गर्म के नियाम से भी जाना जाता है और इसका लाल नंग वहाँ पर iron oxide की उपस्तित के कारण है दोस्तो आज का बारूहा प्रस्ण सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुखी और सबसे उचा परवत कौन सा है तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुखी ओलिपस मेसी है और परवत निक्स ओलंपिया है ये दोनों मंगल गर्म पर उपस्तित है अचका तेरूहा प्रस्ण भारत का मंगल यान किस लांच वहिकल से लांच किया गया था तो दोस्तो भारत का जो मंगल यान था वो PSLV C25 से लांच किया गया था अच्छा ओदहुआ प्रस्ण भारत के मंगल यान ने कितने दिनों में मंगल गरह का एक चक्कर लगाया था तो दोस्तों भारत के मंगल यान ने दो वर्सों में मंगल ग्रह का एक चक्कर लगाया था पिर्थिवी के दो वर्स मंगल ग्रह के एक वर्स के बराबर होते हैं आज का पंद्रुहा प्रस्न विरिस्पति ग्रह के पास कितने उग्रह हैं तो विरस्पत के पास 60 उग्रह है और विरस्पत ही हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और यह सूरी का चक्कर 12 वर्सों में लगाता है तो दोस्तो सनी ग्रह सावरे मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है और यह सूरी का चक्कर 29.5 साल में पूरा करता है अठारूहा प्रस्न सनी ग्रह के सबसे बड़े उपग्रह का क्या नाम है? तो सनी ग्रह के सबसे बड़े उपग्रह का नाम टाइटन है दोस्तो फोबे नामक सनी का एक गुप ग्रह है चो इसकी कच्चा के घुमने के विपरीद दिसा में परिक्रमट करता है दोस्तो आज का उन्नीसवा प्रस्न लेटा हुआ ग्रह कौन सा है तो दोस्तो लेटा हुआ ग्रह अरूड ग्रह को कहते हैं दोस्तो आज का बीसवा प्रस्न अरूड ग्रह को टेलिस्कोप से देखने पर या कौन से रंग का दिखाई देता है तो अरूड ग्रह को जब टेलिस्कोप से देखते हैं तो आप ब्लू इस ग्रीन कलर का दिखाई देता है अरूड ग्रह आकार में सौर मंडल का तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है यहाँ अपने अच्छ पर सुक्र ग्रह की भात पूर्व से पस्चिम की ओर गूमता है इसलिए यहाँ पर सुर्योद्य पस्चिम में और सुर्यास्त पूर्व की ओर होता है आज का 21 प्रशन नेप्चून जिसको हम वरुड ग्रह के नाम से भी जानते हैं इस का नाम लिवनीद परवत है 23 प्रसन ग्रहों की गति से संबंदित नियम किस वाइग्यानिक ने दिये थे दोस्तों ग्रहों की गति से संबंदित नियम कैपलर ने दिये थे 24 प्रसन खगोली एकाई किसका मात्रक है तो दोस्तों खगोली एकाई को एस्ट्रोनामिकल अजसतौ